नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जेएसएससी के खिलाफ सड़क पर उतरे छात्र, परीक्षा रद्द करने की मांग। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा आयोजित नगरपालिका संवर्ग संयुक्त स्तरीय परीक्षा में गड़बड़ी के विरोध में शुक्रवार को छात्र सड़क पर उतरे। मोराबादी मैदान से राजभवन तक सड़क मार्च कर छात्रों ने अपना गुस्सा का इजहार किया। छात्रों का मानना था कि आयोग द्वारा 29 अक्टूबर को आयोजित परीक्षा में बड़े पैमाने पर गड़बड़ी हुई है। इस परीक्षा को पूरी तरह से रद्द करके एक बार फिर से आयोजन परीक्षा करे। वहीं सड़क पर उतरे इन छात्रों के द्वारा जमकर सरकार विरोधी नारा भी लगाया गया और झारखंड कर्मचारी चयन आयोग पर सीट को बेचने का आरोप लगाया गया। परीक्षार्थियों की शिकायत के बाद झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने हालांकि गुरुवार को पांच परीक्षा केंद्रों की परीक्षा रद्द करते हुए फिर से परीक्षा आयोजित करने का निर्णय लिया है। इसके बावजूद छात्र नाराज हैं और पूरी परीक्षा को रद्द करने की मांग कर रहे हैं। छात्रों का कहना है कि जिस तरह से परीक्षा के दौरान प्रश्न पत्र के पेपर सील क्षतिग्रस्त पाए गए और प्रश्न पुस्तिका के ऊपर क्रमांक में गड़बड़ी देखी गई, इससे साफ पता चलता है कि परीक्षा में गड़बड़ी हुई है। जेएसएससी परीक्षा में गड़बड़ी की सीबीआई जांच की मांग। झारखंड में जेएसएससी एक बार फिर से विवादों में है। छात्र जेएसएससी परीक्षा में गड़बड़ी का आरोप लगाते हुए सड़क पर उतर चुके हैं। बता दें कि जेएसएससी के द्वारा कनीय अभियंता, लैब टेक्नीशियन, नगरपालिका सेवा की परीक्षा ली गई थी, लेकिन यह विवादों में है। छात्रों का आरोप है कि परीक्षा का पेपर पहले ही लीक कर दिया गया था। इसी के साथ छात्र इसकी जांच सीबीआई से कराने की मांग कर रहे हैं। इस मांग को लेकर झारखंड के छात्र सड़कों पर उतरकर सरकार के खिलाफ जमकर बवाल काट रहे हैं। छात्र नेता मनोज यादव ने कहा है कि जब छात्र के भविष्य पर सवाल खड़ा होता है तब छात्र के हित में सड़क पर दिखेंगे। मनोज ने कहा कि छह सेंटर पर परीक्षा रद्द कर दी गई, जबकि पूरे राज्य भर के हर सेंटर में यह परीक्षा रद्द करनी चाहिए। झारखंड के dumka से रामपुर हॉट आ रही यात्री बस पलटी, 50 घायल। झारखंड से पश्चिम बंगाल के रामपुर हॉट आ रही एक बस अनियंत्रित होकर सड़क किनारे पलट गई। इसमें 50 यात्री घायल हो गए। घायलों में पाँच की हालात गंभीर बनी हुई है। ये सभी लोग dumka जिले के आलू दोहा से रामपुर हॉट जा रहे थे। घटना शुक्रवार को शाम चार बजे करीब बीरभूम जिले में रामपुर हॉट में हुई है। वहीं यह इलाका झारखंड की सीमा से सटता है। घटना की सूचना मिलने के बाद रामपुर हॉट थाना पुलिस मौके पर पहुंची और स्थिति को नियंत्रण किया। क्षतिग्रस्त यात्री बस से घायलों को सुरक्षित बाहर निकालकर उन्हें रामपुर हॉट मेडिकल कॉलेज एवं हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया। पुलिस ने बताया है कि यह दुर्घटना झारखंड और रामपुर हॉट के बीच स्थित हरिपुर और बिनान गढ़िया ग्राम के पास हुई है। बस के यात्रियों ने बताया है कि चालक नशे में था।
अग्निवीर बनने के लिए विंग कमांडर ने बच्चों को किया मोटिवेट। भूषण प्लस टू उच्च विद्यालय नावाडी में शुक्रवार को बिहटा भारतीय एयरफोर्स के विंग कमांडर ए प्रदीप रेड्डी ने छात्रों को अग्निपथ योजना की जानकारी दी और इसमें भर्ती होने को लेकर प्रोत्साहित किया। Wing commander A Pradeep Reddy ने बताया है कि भारतीय सशस्त्र बलों में भर्ती को लेकर भारत सरकार ने अग्निपथ योजना शुरू की है। योजना के तहत युवाओं को चार साल के लिए सेना में सेवा देने का अवसर मिलेगा। चार साल बाद चयनित जवानों में कुछ प्रतिशत लोगों को परमानेंट और बाकी लोगों को सेवानिवृत्त कर दिया जाएगा। वहीं अग्निवीर बनने के लिए आयु सीमा सत्रह वर्ष से तेईस वर्ष तक होनी चाहिए और दसवीं उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। छत्तीसगढ़ में बीजेपी के लिए प्रचार कर रहे बाबूलाल मरांडी। झारखंड बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष एवं पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशियों के पक्ष में प्रचार में जुट गए हैं। मरांडी ने कुनकुरी विधानसभा क्षेत्र के बीजेपी प्रत्याशी विष्णुदेव राय के पक्ष में जनता को संबोधित करते हुए कहा है कि कांग्रेस की मानसिकता विकास विरोधी है। कांग्रेस को जनता की सेवा, गाँव, गरीब, किसान की सेवा से कोई मतलब नहीं है। कांग्रेस पार्टी आदिवासियों, दलितों, पिछड़ों के नाम पर सिर्फ वोट लेना जानती है। उन्होंने कहा है कि देश में लगभग 60 वर्षों तक कांग्रेस पार्टी ने सत्ता संभाली, लेकिन अलग छत्तीसगढ़ राज्य अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व में बनी बीजेपी की सरकार ने ही दिया। उन्होंने कहा कि चुनाव में हम केवल प्रत्याशी को वोट देकर अपना विधायक ही नहीं चुनते, बल्कि अपना भविष्य भी तय करते हैं। ईडी अफसरों को नुकसान पहुँचाने के लिए नक्सलियों से संपर्क। झारखंड में ईडी के अधिकारियों को नुकसान पहुँचाने के लिए मनी लॉन्ड्रिंग के कुछ आरोपितों ने नक्सलियों से भी साठगांठ की थी। भनक लगते ही खतरे की आशंका जताते हुए ईडी ने केंद्रीय गृह मंत्रालय को इससे अवगत कराया है। अब केंद्र भी इस पूरे मामले को गंभीरता से देख रहा है। बता दें, राज्य में ईडी मनरेगा घोटाला, खनन घोटाला, जमीन घोटाला मामले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत अनुसंधान के दौरान बड़ा खुलासा किया है। इसमें नेता से लेकर नौकरशाह तक को ईडी ने लपेटा है, जिसके बाद से ही ईडी के अधिकारी व उनका कार्यालय राज्य के लिए चर्चा में केंद्र में है। इसी बीच ईडी को अपने सर्विस लाइन से सूचना मिली है कि इन मामलों में जेल में बंद कुछ आरोपित व जेल के बाहर उनके सहयोगी नक्सलियों के साथ मिलकर ईडी को नुकसान पहुंचाने की कोशिश में हैं। वे ईडी के अधिकारियों को नुकसान पहुँचा सकते हैं। कृषक मित्रों का मंत्री आवास घेराव, मिथिलेश ठाकुर ने किया आंदोलन वापस लेने का अनुरोध। राज्य भर के चौदह हजार से अधिक कृषक मित्र इन दिनों आंदोलनरत हैं। राज्य और केंद्र सरकार की कृषि योजनाओं को लागू करने में मदद के लिए बहाल किए गए कृषक मित्र अब सरकार से अपनी सेवा नियमित करने समेत कई मांग कर रहे हैं। राज्य के सत्ताधारी दलों के मंत्रियों और विधायकों के क्षेत्रीय आवासों पर धरना और उपवास के बाद भी उनकी मांग नहीं मानी गई तो कृषक मित्रों ने अपना आंदोलन राजधानी की ओर स्थानांतरित कर दिया है।
इस आंदोलन को जारी रखते हुए कृषक मित्रों ने अपनी मांगों को लेकर डोरंडा में पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर के सरकारी आवास का घेराव किया और हेमंत सोरेन सरकार पर वादा खिलाफी का आरोप लगाया। बता दें, मंत्री मिथिलेश ठाकुर के आवास का घेराव करने के बाद पेयजल स्वच्छता मंत्री ने कृषक मित्रों के प्रतिनिधिमंडल से बात की। इस दौरान उन्होंने हेमंत सोरेन के नेतृत्व वाली अपनी सरकार की तारीफ की और कहा कि संवेदनशील सरकार में किसी को आंदोलन करने की जरूरत नहीं, क्योंकि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सबके लिए कुछ न कुछ जरूर किया है। चाइल्ड आर्टिस्ट एग्जीबिशन में पहुँचे Cm Hemant. झारखंड सरकार के स्कूली शिक्षा विभाग के द्वारा चाइल्ड आर्टिस्ट एग्जीबिशन का आयोजन किया गया। यह कार्यक्रम Ranchi के आड्रे हाउस में 3 नवंबर से 5 नवंबर तक आयोजित की गई। कार्यक्रम के पहले दिन राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुए। यहाँ उन्होंने बाल कलाकारों के द्वारा बनाए गए चित्रों और कलाकृतियों को देखकर बच्चों की खूब प्रशंसा की। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन प्रदर्शनी में आए बच्चों द्वारा बनाए गए अपने पिता शिबू सोरेन की तस्वीर को देखकर मंत्रमुग्ध हो गए, जिसके बाद उन्होंने बाल कलाकारों की सराहना की। कार्यक्रम को लेकर स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के एडिशनल सेक्रेटरी अक्षय कुमार सिंह ने बताया है कि यह कार्यक्रम मुख्यमंत्री की पहल पर पहली बार आयोजित किया जा रहा है। झारखंड कैबिनेट से 23 प्रस्तावों पर लगी मुहर। राज्य सरकार के कर्मचारियों को हेमंत सरकार ने दिवाली का तोहफा दिया है। महँगाई भत्ता की दर में वृद्धि करते हुए 1 जुलाई 2023 से पुनरीक्षित डीए मिलेगा। इस तरह से अब 46% महँगाई भत्ता मिलेगा। इसका लाभ राज्य सरकार के सेवानिवृत्त कर्मी और उनके परिजनों को भी मिलेगा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के नेतृत्व में शुक्रवार 3 नवंबर को हुई कैबिनेट की बैठक में महँगाई भत्ता में वृद्धि के अलावा 23 प्रस्ताव पर मंजूरी प्रदान की गई। प्रभारी कैबिनेट सचिव अजय कुमार सिंह ने कैबिनेट में लिए गए निर्णय की जानकारी दी है। बता दें, कैबिनेट की बैठक में Ranchi में बन रहे फ्लाईओवर के लिए मंत्रिपरिषद ने एक महत्वपूर्ण निर्णय लिया है, जिसमें बहु बाजार से पटेल चौक कनेक्टिंग फ्लाईओवर के लिए सीरम टोली मेकॉन फ्लाईओवर को पटेल चौक और कोकर योगदान सत्संग फ्लाईओवर को बहु बाजार फ्लाईओवर तक जोड़ेगी। Ranchi में बारिश से बढ़ी ठंड। नवंबर का महीना शुरू हो चुका है, दिन छोटा होने लगा है और शाम को ठंड महसूस होने लगी है, लेकिन बेमौसम बारिश ने ठंड को सक्रिय होने का संकेत दे दिया है। 3 नवंबर की दोपहर राजधानी Ranchi समेत राज्य के कई इलाकों में बारिश हुई। कुछ पल के लिए जिंदगी थम सी गई। मौसम केंद्र Ranchi के मुताबिक 4 नवंबर को राज्य के दक्षिण पूर्वी इलाकों में मेघ गर्जन के साथ कहीं कहीं हल्के दर्जे की बारिश की संभावना है। इस लिहाज से Ranchi, गुमला, खूंटी, सिमडेगा, चाईबासा, सरायकेला और जमशेदपुर के इलाकों के लोगों को सतर्कता बरतने की जरूरत है।
थोक मंडी में गिरा प्याज का भाव। महंगाई से जूझ रहे लोगों के लिए एक अच्छी खबर है। प्याज की बढ़ती कीमतों पर काबू पाने के लिए केंद्र सरकार द्वारा उठाए गए कदमों का असर होने लगा है। झारखंड में अनाज की सबसे बड़ी मंडी पंडरा बाजार समिति में शुक्रवार को प्याज के थोक दाम में 12 से 15 रुपये प्रति किलो की गिरावट आई है, जिसके बाद 35 रुपये प्रति किलो की दर से प्याज की बिक्री हुई। बता दें, प्याज की थोक कीमत में कमी के बाद इसका असर जल्द ही खुदरा सब्जी बाजार में भी देखने को मिलेगा। प्याज की खुदरा बाजार कीमत में 10 से 15 रुपये प्रति किलो की कमी आने की संभावना है। सरायकेला में आठ बालू घाटों की नीलामी शुरू। सरायकेला खरसावां जिले में अब बालू की किल्लत दूर हो जाएगी। अब बालू घाटों की नीलामी की जाएगी और बालू का उठाव वैध तरीके से हो पाएगा। बालू उठाव करने पर चालान भी मिलेगा। इसके लिए विभाग द्वारा पहल शुरू कर दी गई है। पहले चरण में सरायकेला खरसावां जिले के आठ बालू घाटों की ई नीलामी की जा रही है। इस संबंध में जिला खनन पदाधिकारी सन्नी कुमार ने बताया है कि बालू घाटों की नीलामी को लेकर खान एवं भूतत्व विभाग रांची के निर्देश पर नीलामी शुरू की गई है। इसमें 9 नवंबर तक बालू घाट के लिए संवेदक निविदा में भाग ले सकेंगे। रेल लाइन पार करते हुई मौत, हाई कोर्ट ने 8 लाख मुआवजा दिलाई। झारखंड हाई कोर्ट ने 2017 में गढ़वा में फुट ओवरब्रिज न होने और लाइट की अच्छी सुविधा के अभाव में रेल पटरी पार करने का प्रयास करते वक्त जान गंवाने वाली महिला के पति को 8 लाख रुपए का मुआवजा मंजूरी किया है। न्यायमूर्ति प्रदीप कुमार श्रीवास्तव ने रेलवे के खिलाफ मृतका के पति सुरेश राम की अपील पर सुनवाई करते हुए पूर्व मध्य रेलवे हाजीपुर को दुर्घटना के लिए जिम्मेदार ठहराया, क्योंकि स्टेशन पर समुचित रोशनी और फुट ओवरब्रिज का अभाव था। अदालत ने इसके साथ ही मृतका के पति को मुआवजा देने का आदेश दिया है। झारखंड में 6,909 छात्रों को 8.48 करोड़ का अनुदान। झारखंड पुलिस शिक्षा कोष की बैठक में 6,909 छात्रों को पढ़ाई के लिए अनुदान देने का ऐलान किया गया। यह राशि 6,000 से लेकर 25,000 तक की होगी। यह मदद सिर्फ पुलिस वालों के बच्चों को ही दी जाती है। इसकी सूची पुलिस ने जारी कर दी है, जो झारखंड पुलिस की वेबसाइट पर उपलब्ध है। कुल राशि 8.48 करोड़ रुपए है। यह राशि जिन पुलिस वालों ने अपने बच्चों की शिक्षा के लिए मांगा था, उनके खाते में चली जाएगी। इसके लिए तीन महीने से प्रक्रिया अपनाई जा रही थी, जिसे पूरा किया गया। इसमें दसवीं से लेकर बीटेक, मेडिकल आदि उच्च शिक्षा प्राप्त कर रहे छात्र शामिल होंगे। तीन साल इंटर में फेल हुए तो फिर से देनी होगी ग्यारहवीं की परीक्षा। तीन साल लगातार इंटर की परीक्षा में फेल होने पर विद्यार्थी अब चौथी बार बारहवीं की परीक्षा नहीं दे पाएंगे। ऐसे विद्यार्थियों को चौथे साल दोबारा ग्यारहवीं की परीक्षा देनी होगी, तब जाकर उन्हें बारहवीं की परीक्षा में बैठने दिया जाएगा।
इसके लिए उन्हें दोबारा अपना पंजीयन झारखंड एकेडमिक काउंसिल में कराना होगा। काउंसिल की ओर से इसे लेकर गाइडलाइन जारी की गई है। जैक की ओर से कहा गया है कि जो विद्यार्थी 2021 से लगातार इंटर की परीक्षा में फेल हो रहे हैं या पिछले तीन वर्ष पहले उन्होंने अपना पंजीयन कराया है, उन्हें अब लगातार तीन साल बाद तभी इंटर की परीक्षा में बैठने दिया जाएगा जब वे पुनः पंजीयन कराएंगे।